प्यारे लेक्चरार सहबान अते प्यारे बच्चियों पंजाब एजू सट सुसाइटी वल्लों तो हाड़ा सारे अंदा स्वागता है मेरे वल्लों भी आप सारे अनों प्यार परी सत्थ रियकाल असी पिचले लेट्चर देवेच Guru अंगभद स्थी देदिन सिख तरम दा विकाष पर्ट 1 किताँ ही उसे देदन आप जैशनी ये इसता Guru अंगभद स्थी दे दिन सिख तरम दा विकाष पर्ट 2 करांगे असी देख्या के गुरु अंगत देव जी गुरु नानक देव जी तो बाद सिखां दे दूसरे गुरु बड़े एहे पंद्रां सो अंताली तो लेके पंद्रां सो बवंजा इस्वी दे विच एक गुर्गद्धी ते ब्राजमान रहे इन्नानों गुरु गद्धी गुरु नानक देव जी दे सेवा करंदे नाल प्रापत होई इन्नाने अन्थक मेंत किती अते आपा वार्या पाव अपने आपनों समर्पित किता उन्ना दे नाल करतार पुर्दे विच रहे खेती दा काम किता पाई लेना जीनों जेडे वी प्रिख्या पाई गई ओहो पूरे उत्तर दे रहे जदों के गुरु नानक देव जी दे आपने पुत्तर शिरीचंद अते लखमी दास एस गाल दे विच पूरे ना उत्तरे अते अखीर दे विच जेडी गुर गद्धी ए उहु पाई लेना जीतों गुरु अंगत जी दा नाधत्ता दे नानु गुर गद्धी गुर नानक देव जीने स्वाम्पी जेडी गुरु अंगत देव जीने सेवा स्वाम्पी गई एस दे विच इनना दा सिख पंथ दे विकास दे विच बहुत ही पढ़्डा योगदान देया इनना ने गुर मुखी लिपी नू जीस्ता मतलब है गुरु दे मुख दे विचो निकली हुई ओस लिपी नू सिखांदे विच हर्मन प्यारा किता जदों के ओस वेले पंड़ता दा अते ओस संस्क्रित जडी पाशा सी ओस नू पवित्तर मन्या जान्दा सी अते गुरु जी ने स्थानक पाशा दे विच आम लोग का दी पाशा दे विच जड़ा हैगा उपर मात्मा दे बारे परचार किता अते लोग का नू जानू करवाया के असलियत जडी है गिया ओस तो दूर नहीं जाना चाहिदा सही किया गल्ट किया ते जड़े लोग सी बहुत ही असानी दे नाल समझना उन्हाने शुरू कर दिता गुरु नानक देवजी दी जनम साखी ए पैरा मोखा तो लखवाई ते जेडिया वी उन्हानू वक्वक तामा ते जित्ते देशां दे विच प्रमन कीता विदेशां द साखियां सी ओ जनम साखी दी रूप देविच लखवा के ओ साडेले एक बहुत वड़ा खजानना जेड़ा है ओ सानूदत्ता इसते नाल ही गुरु अंगर देवजी ने लंगर दीश संस्था नू काइम रख्या जेड़ा गुरु नानक देवजी तो लेके ये संस्था जर काया जान्दा सी इनना दीशेड़ी पतनी माता खीवी जी ओननाने लंगर दीशेड़ी प्रथा बहुत वड़ियात्री के नाल चलाई सारा कम ओननाने अपने जी मेलेया अते इक था देव ते लंगर पकदा सी अते जेड़ा संगता देविच बिना पेदपाव बिना उच नीच देखे इजड़ा लंगर सी हो वरताया जान्दा सी ते इसते असी देख दिया के गुरु नानक देव जी दे बड़े पुतर जेड़े शिरीचांद जी सी इनना दे मान देविच गुसा सी के मैं बड़ा पुतरां गुरगद्धी महनू मिलने जाए दी सी ते उनना न देव रोध भी किता गुरु अंगर देव जी दा पर गुरु अंगर देव जी ने सिखा नू समझाया के बयराग दा सनेयास्ता सिक तरम देविच कोई स्थान निया एस करके असी ग्रहस्ती जीवन नू अपनों दे हुए असी एस दुनिया दे विच रेंदे हुए अपने कम्मा काराणू करदे हुए तारमगे किर्थ करदे हुए नाम जपदे हुए असी परमात्मादी प्राप्ती कर सकदियां सान्नू किते वी पहाडाँ देविच कंदराँ देविच जान दे लोड नहीं सिख संपरदाद विच अन शार्षन रख्या गुरंगत देव जी ने संगत संस्था जड़ी सी ओवी चलाई स्वेरे शाम गुर्बानी दा कीर्थन हुंदा अते जड़े गुरुमादे बचंग सी ओ संगत देविच उन्ना दा परचार किता जान्दा सी गुरु जी ने शब्दादी रचना कित्ती अते गुरु नानक देव जी दे जड़े शब्द सी उन्ना नुवी उन्ना ने एकठा कित्ता अते ए जड़े शब्द सी तांजो एहे उदासी मात दे विच ना राल जान जा इनना दे विच कोई होर चीज ना मिक्स कर देन उन् इक बहुत ही पहल देर आरते ना दी रचना किती यते ना द संकलनवी किता, गोईंदवाल दी स्थापना, गुरु जी ने गोईंदवाल सहब दी स्थापना किती, अपने सेवक अमर्दास जीनु किहा, कि तुसी जाके गोईंदवाल जड़ा है, ओस नुँ नगर नुँ बसा सिख्वानु सुरे रिक कस्राइदी सिख्व ज़ere केसानु दसमों गुरु वेले अथे छीम गुरु ॆ जदों लडाइजा हुन ता उन्ना धी जेडी सिहत पक्षों बहुत ही वधिया साबत हुनी जित्परापत करके शवद करसे सåबक दिता के गुरु अमर्दास जी 1500 बवंजा इस्वी तो लेके 1574 इस्वी तक गुर्गद्धी ती ब्राजमान रही। इन्ना ने जिडा गुरु तार्न किता बाहट साल दी उमर दे विच किता। ग्यारा साल इन्ना ने गुरु अंगद्ध देव जी तान मन तान नल सेवा किती। अते इन्ना ने ब्यास दर्यातों पानी लिओना उन्ना न विशिनान करोना। इक दिन जदों हे किले दे विचाड के गागर लाएके गिर गे ताँ जड़ी ज़लाएदेकार देख गे गिरे ज़लाहेदेकार वाली सीवने किया होर कौन होना। नताना जिड़ा नतावा एंजिनु कोई थाउने कोड़ मांधे कार पानी पर डैम को से बोल कोबो बोले के अदे गुरू अमर्दासची ने किया कामलि ये मैं नतावा नी मैं गुरु वाला मैं थाउंवाला ते मैं एस गल्ट उचोद गुरू अंगत देव जी नू पता लाया अते किहा इन थामे आंदा थाओं नियास्रे आंदा आस्रे अते इननु अग्यतों एह दायत किती के आज तुम बाद तुसी पाणी लेनवास थे ब्यास द्रियादि उत्ति नहीं जाओगे अते तुसी इत्थी रहके ही सेवा करोगे तौडी सेवा जड़ी कबूल परी असी तां उडिक देसी जिनें इक फाड पाक जांदा ऑपाक के तैर्थी थे घेर जांदा एशे तरा असी उडिक देसी के तुसी कदो गिरोसि था अनु अपने गाल नाल लाई ही इनना दे सेवा कबूल हुई अते इनना नू जिदा गुरगद्ध सौंपी गई इनना बढ़ियों ओकड़ा भी आइंगा असी देख्या सी कि दात्तु दावरोध हुए इनन शिरीचांद दावरोधा सामना करना प्या इनन मुसल्माना देवरोधा सामना वी करना प्या अत गुरू अम्र्दासची शिक्पान्तद विकास लेकारज जेड़े कित्ते ने, वो केड़े केड़े काम किते हुए इन्ना दा एक बहुत ही जेड़े कारज किते, एक मील पत्थर साबत होई, सिक्क तरमदे विकास दे बहुत वड़ा योगदान पाया अते इहे लगातार बाईस साल गुरु गद्धी दे उत्ते बने रहे। सब तो पहला कामेना था सी कोईंदवाल साहब देविच बॉली था निर्मान करना। इते पानी दी बड़ीवा डीकिलत सी अते बाबा बुड़ा जी प्यारे वद्यारतियों मैं इहे तो आनू पहला विदस्या सी के गुरु नानक देव जी तो लेके छेवे गुरु हर्गोबिंदजी तक इहे ओ सक्षियत है जिसने के छे पात्षाईयां दे छे गुरुआं द दिल्क वील गाया इनन दे हिस्सिया है अते ओने जेड़े के गुरु नानक देव जी नू जदों यात्रा मां दे उत्ते सान उत्थे मिले अते ओन ना दे एक बहुत ही वड़ी पागत बन गई सान बाबा बुड़ा जी ने गुएंदवाल साहब जेड़ी ये बॉली सी ओस नी उस दी नी रखी अते उत्थे जड़ा है काम मैं ओ इनना दी देख रेख दे विच भी होया इस तो बात चेड़ी ए बॉली साहब दा निर्मान किता एक एड़ा वड़ा हिंदुगां दे ब्राबर तीर्थ बन गया कि जिस्त्रा प्रियाग हार्दवार ए जेड़े तीर्थ ने बड़े ही मशुहूर ने गुरु जी ने वी एक एहुजा तीर्थ देन दी सिखानू उनना ने बहुत ही बड़ा प्राला किता कि उनना ने एस बॉली साहब दिया चरासी पौड़ियां बन वाई ने चरासी पौड़ियां तो मकसद जेड़ा है कि असी मनुख है जदो मर जन्द है ओहो चरासी लख जुन्नी देविच उसनू पौगणी पेंदिया देविच चलेया जान्द है गुरु जी ने प्रचन किता कि जेड़ा वी इंसान इत्थिया कि हार एक पौड़ी देउते बै पाठ करेगा अते फिर इशनान करेगा फिर पौड़ी देउते बैठके पाठ करेगा इस्तरां करके चुरासी वार जेड़ा पाठ करेगा ओस दी चुरासी कट्टी जावेगी ए इन्ना वड़ा तीर्त स्थान बन गया कि जिड़े लोग उथे हर्धवार जाना जा आके थे पहुंचना शुरू हो गया इत्थों दे लोकां दे वेच पानी दी बड़ी काट सी लोका नो पीन वाला पानी भी मिलना शुरू हो गया अते एदे नाल नाल जेड़ा है तीर्थ स्थान है वो भी बहुत वड़ा प्रसिद्ध हो गया गुरूजी ने लंगर संस्था दा विस्थार किता जधों देख्या के कुछ लोक संगत करन्ता आजंदे सी सिक सी जेड़े पर उह संगत करन्ते नाल नाल लंगर नूँ छकना चंगा निसी समझ दे, उन्हा दे मान दे विच छूचात, जात पात ओसे तना सी, ते उन्हा ने जदो देख्या गुरुजी ने, ता उन्हा ने एक एदना दा हुकम जारी किता, के कोई वी सिख जड़ा, गुरुजी दे दर्शन उदों तक नहीं कर जदों तक ओहो लंगर दे विच जाके लंगर नहीं चकेगा, इस तरह कर दे हुए, सारे संगत देली जरूरी हो गया, पामे मुसलमान है, पामे सिख है, पामे ऐसाई है, जाहू, किसे भी होड़ता रमनु मान्द है, पामे हो हिंदू होए, ता सारे उच नीच नू छाड क ये इक ओ लाइन दे विच एको पंगद दे बिच बैठ के लंगर चाकदी सी, बहुत ही वड्डे विस्थार दे विच जड़ा ही लंगर दी जड़ी ववस्था सी ओहो, ऐस विले चाल रही सी गिर मेर सी ये सारा ही, गुरू जी दे, औदे लिसْ बैकी कि से दकोई ताने से लगाया जंदा जा किसे होर जागीर तू कोई पैसा ने सी हों दा एस सारी उनना दी हके कमाई दा जड़ा लंगर सी हो चलाया जंदा एसने लुकां दे विच पाई चारे दी अते एक ता दी जड़ी पावने हो इनने वो पैदा होई गुरु जी ने कहा के पहले पंगत पाच्छे संगत एथों तक जदो केंदे हैं के गुरु अमरदासची कोल मुगल बाद शाक बराया तह अते हरीपुर्दा राजा भी आया ता उन्ना नुवी गुरु जी ने दर्शन तो पहला कि हा के पहला लंगर चकनगे, उन्ना ने वी दरीते बैठके, पंगत दे विच बैठके लंगर चकेया, कहनदे है कि अकबर ता इनना खुश हुए है कि ओसने ता गुरु जी नू किया कि मैं कुछ पिंडा दी जडी जमीन है एदे वास्ते लगवाना चौंदा पर गुरु जी ने किया नहीं, सान दान दी, ओ उन्ना दे दत्ते होयता अंदे विच्चों ही एहे जड़ा लंगर चलेगा, इनना जादा उसनों लंगर स्वाद लगया अकबर नू, प्यारे वद्यार थियो, कि ओसने किहा कि ये लंगरी है जड़ा, इम मैं लेके जाना चौना, नान मैं है जो ता पोजन कद चके यही नी, ता गुरु जी ने किहा, कि ये जड़ा स्वाद है, जित्ते है शर्दा होवे, मांदे विच्च विश्वाश होवे, ओस जगा देते जड़ा एहे लंगर है, शर्दा दे नाल बनेया होया, ते उत्तों गुरु दी किरपा होवे, ये लंगर अपने आप ही ब बहुत ही प्रवावित होया, एक बहुत वड़ी संस्था बान चुकी सी, लंगर विवस्था दी, गुरु जी ने एक होर मंजी प्रथा चलाई, जिस्ता मुखिया उसनों मंजीदार किहा जान्दा सी, क्योंकि एस वेले तक सिक बहुत वदगे सी, अते दूर दूर तक देश्त अन्दा सी, अते गुर्बानी दा पाठ करदा सी, एस लई, एस नमी प्रथा दाना मंजी प्रथा प्याग्या, एहे लोक अपने थांते सिक मात दा परचार करदे सी, परसार करदे सी, अते लंगर दी सेवा भी करदे सी, जो लोक अन्नों ता अन्दन दे सी होथे उ चोही लंगर्दी सेवा कारदे सी अते बाकी दाताने जेडा ओहो गुरु जी नू पेजदन दे सी गोईंद्वाल साहब जोक्टर गोकल चांदनारंग चिड़े हिस्टोरियन हुए ने उन्ना ने एस दे बारे किहा के गुरु साहब दे एस कदम नाल सिख मत दिया जड़ा होर वी पकिया हुएं अते देश दे साब हिस्यां विच सिख तरम्दा परचार हुएं हुन मंजीप रथा गुरु जीने बाई मंजीआ स्थापत कितिया सी प्यारेवद्यार्थियो एक प्रिबाना दा कोडी सी ओसता कोड दूर किता क्योंके गुरु जी गरिबाँ दी कोडियां दी विमारां दी सेवा कर दे सी अते ओधा कोड जदो ठीक हुया उन्ना ने संग देविच केहा के कोई होजा सिख है जेडा एस तेले अपनी ती दा व्याकरन देली त्यार होवे ता पाई शीहां जी खड़े हुए हाथ चोड़के खड़े हुए उन्हाने केहा गुरुजी मैं आपनी बेटी दा व्या एदिनाल करना जोंदा जदो कार गए ता उन्हान दी पतनी ने केहा के तो अन्हों यह नहीं पता क्यों लड़का के हुजे है ते तुसी उथे हां करके आए हो ता जदों उन्हाने आके शीहां जीने गुरु अमर्दास जीनु केहा ता गुरु अमर्दास जीने केहा के इही मेरा पुत्तर है मेरा पुत्तर है है ते बहुत ही ख पादे नालोदा कोड़ दूर हो चुक्किया सी अते हो पहली मंजी जेडी थापी गई ओस्ता संस्थापक थाप्या गया एक गुरु कार्दी बहुत ही वड़ी विलक्षनता है के इते नमाने आनू मान मिल दै नियासरे आनू आसरा मिलया अते निथामे आनू थाउ मिलया अस गुरु अमर दास जी ने समाजिक सुधार्वी किते उनना ने इस्तरिया दे लईता बहुत ही वड़े उचेचे कदम चुके क्योंके इस्तरी दी हालत बहुत बुरी सी ओस विले पर्दा किता जान्दा सी कुंड कड़े जान्दे सी बुर्के पाए जान्दे सी अते और्त जेडे सी ओहो अपना मून अंगा करके नहीं सी चल दी पर गुरु जी ने इनना चीजांदा व्रोध किता इत्थों तक के हरीपुर राजे दी राणी जदू आई ये तुसी देख रहे हो फोटो दे विच के ए हरीपुर राजे दी राणी है ता ओस न भी गुरु जी ने पदेश दता के कुंड कड के नहीं ओना इते संगत है कोई वी पिता दे को लोंती कुंड नहीं काड़ दी अते इसते नाल नाल उन्ना ने औरता नू लंगर बनावन विले जा संगत दे विच बिलकुल मनाही कार देती सी के कुंड दी प्रथा जड़िया है खत्म होनी चाह विच श्रीरक तौर्थे विकास दे विच अते जेडा हे कुंड दी प्रथा परदे दी मनत प्रथा ए मानसिक तौर्थे वी ओसनू कमजोर बनाओ दी है ए बहुत वड़ा प्राला सी बहुत वड़ी हिंमत के ती गुरूमर दास्ची ने इस तो इलावा प्यारे विद्यार थियो ओस विले औरत जिस्ता पती मर जन्दा सी ओसनू बल्दी हुई चिखा दे विच साड़ दितता जन्दा सी पती दा सिरोस दी गोद विच राखके चिका नू अगल गात्ती जन्दी सी अते ओस दे हाथ दे विच ओदे सती हूं तो पहले के नारियल पक्ड़ाया सी जिसनू सदारा किया जन्दा सी कैंदे ओस दे विच जो दो पकड Вас दे जन्दा सी ता मन लिया जन्दा जन्दा है है कि सत्價 इहेना अखियन जो मठी यह अंग जलन को नानक सथ्य हा जानिगं जे बिर्हे चोट मरन के सत्य ए नहीं जेडियां अपने पति दिन चीता अपने पतिणगे इंग हाक हों गीया सत्य आ उनने जड़े अपने पति दे विचोडे देविच रहके ओस ती तडप देविच रहके तडप तडप के जिन्दगी कटे असली सती उहो है एक बहुत बढ़ा प्राला बहुत बढ़ा कदम सी जिड़ा के ओस विले दे समाज देविच ए इना परचलत सी ते एस दा गुरु अमर्दास ची ने बहुत ही पुर्जोर शब्दा देविच एदे जड़ा सी ओधी नखेदी किती अते गुरु जी ने नशियां दी भी नखेदी किती नशा किसे भी किसमदा हुवे नशा बहुत माड है उन्ना ने कहा के जो दरापान कर दे ओस्ती बुद्धी प्रिष्ट हो जान दी है अते ओस्ते दमाग देविच नशा चाड़ जान दे जही चुठी श्राब नहीं पीनी चाहिए जिस नाल मनुख है जड़ा इश्वर नूपुल जावे इच रेड़ी श्राब है जा कोई वी नशा ए मनुख दी बुद्धी नूँ फेर दंदै जी दे नाल की हुंदै के उसनों यह नहीं पता लगदा के चंगा की है माडा की है अते गुरु जी ने अपने सिखानों अते समाजनों नशियांतों दूर रहन देली किहा गुरु जी कहन दे सी के सती हों दे नालों जी अगर कोई विद्वा हो गी है तान ओदा व्या करदिता जावे द्वारा जे एक और्ट दा पती मरजन दै ओस सती हुं दी है तान जी दोगोई और त मरजन दी है तान ओजेडा करवाला उसता ओस्ता क्यों नहीं हुंदा एक बहुत वड़ह स्टेपसी हो ना देली उनना ने कहा के बिल्कुल वी और्थ जात दे नाल किसे किसम दा फर्क नहीं होना चाहिए दा नर अते नारी नूँ एक बहुत वड़ी सिख तरम दी विलखनता है के ओस ने नर अते नारी नू ब्रबर दर जाता था गुरुजी ने किहा कि जी अगर कोई विद्व है ता उसता व्या कर देता जाना चाहिए फिर गुरुजी ने किहा अंतर जाती व्या के अंतर जाती जात ना देखो इत्थों ताके गुरुजी ने एक्जम्पल अपने करदेविच सैट किती कि में के भिब्बी पान नी जीदा व्या उननानी गुरु रामदास जी नाल किता जेड़े के ओस वेले पाई जेठा जी जदों इनना दी पत्नी ने गुरुजी ने किहा के आप एदे बासते कोई बार देखिये कुदरती ओस वेले पाई जेठा जी सामने आ रहे है सी ता गुरुजी ने पुछया अपने पत्नी ने के वर के हो जा होना चाहिए आप महारे उनना दी पत्नी दे मुह निकलिया के आप आई जेठे वर का होना चाहिए ता गुरुजी ने किहा एहो जया वर होर किते नी पाई जेठा ता आप पाई जेठा ये वर एहो जया एही मिल साकता एदे वर का होर कोई नी ते गुरुजी ने अपनी बेटी दा व्या ता पाई जेठा जी देनाल कार देता जाती पे अते गुरुजी ने नमे तीर्थ स्थान्दी स्थाप्णा किते गोहिंदवाल साब सिखांदेले एक बहुत वढ़ा तीर्थ स्थान बन गया जानम मरन ते व्यास्वंदी रित्ताँ देविच सुधार गुरु जीने जदों के हिंदुगां देविच पंडतां तों मंत्रो चारण कराये जान्दे सी व्यादियां बढियां म्येंगियां रित्ताँ सी जानम मरन बेले बड़ा पैसा खर्चोंदा सी गुरु जीने उनना रिट्ता देविच शुदार किता उन्हांने किहां के तुस्य एहोजे मौकई दे उते शबद पड़ो गुर्बाणी गाऊ अती उन्हाने अनंद साहेब दी रचना किती अनंद जेडा के इहोजे विले पामे खुशी आइए पामे गमी आइए पामे केहोजे आवी महौल आै एस ती हर थांदे उत्ते गुरुजी ने के हमेशा सिख अनांद विच रहे उन्हाने एस ती ताकीद किती अते अनांद सहाब्दे विच गुरुजी ने किहा अनंद पया मेरी माई, सत गुरु में पाया सत गुर्ता पाया, सहज सेती, मान वजियां वदाईया राग, रतन, परवार परियां, शबद, गावन आईया शबद तगावो हरी किरा, मन जी नि वसाया कहे नानिक, अनंद हुआ, सत गुरु में पाया ए दे विच गुरु जी ने überwwwयके एक पॉडि ए दिया है चाली पॉडिनय ने अते एजिदे नंद साहब ऐसंते विच उननाने आपके कहा कि ए स्रीरा मेर्या हर तुम में जोत तरीता तु जग में आया फिर उना ने ए भी कहा कि ए स्रीरा मेर्या इस जग में आये कि क्या तुद कर्म कमाया तु की कम किता है थे का दे वास्ते आया है एक थांते गुरू जी ने ए भी हदायत किती कि ए नेत्रों मेर्यों के खानू देखो कोई नदरी हार नहाले पीखिए उन्नाने कंणा दे वास्ते विझे हा ए सर्षणों मेरेओ साचे सुनwrय नोटाइ क्यों लायो तुसी के तुसी सच सुनंदे लिल गायो शनीर लायो शनीर लाये सुनो सच बाणी तुसी सची-वानि सुनों सरीरदे नाल लगाए होए हो जित तल अमानतन हरया हुआ रसनार राससमानी, जी दे नाल साधा मानते ताने जडा ओं हरया होजे अथे जेड़ी साधी रासन है, जेड़ी साधी एह ओदे रासते नाल पार जाबे, जेड़ी हे अनन्द सहाब दी रचना सी एह गुरू जी ने अपने पोते दी खुशी दे विच जिस्ता ना सिद्ध योगी सी ओधों एस दा उचारन किता एक सिखा नू बहुत ही वड़ी देन है अते जेड़ा व्यासी व्याविले लामा दे जेड़ा रचना किती हो गुरू रामदास चीने किती अते व्यावास्ते भी उनना ने एक किहा के जदों कोई व्याव होंदा है ता जेडियां इहे तुसी इनना नू जेडियां लामा ने इन्नानू पड़ो ताँ जो जड़ा व्यादा कार्ज हो पूरा होवे अते होर कोई पंडित बलोंजा मंत्रां दी किसे दी कोई लोड नहीं इसतों इलावा गुरु जी ने शब्दां दी रचना के किसे उन्नाने गुर्णानक देव जी दे गुरुन्गत देव जी अते आप भी जो बाणी रची उन्नाने स्तारा रगांदे वीच नोसौ शफ़ा रचना के किसे इस सारी जड़िया सई एक ठादे उत्ते हुआँ ता ओस फेले ए सारियां बाणियां उन्हानू ओते कठियां करन देविच अते कथांते करन देविच उन्हानू बहुत वड़ी मदद मिली अते आज भी ए जेडा गुरु जीदा पदेश है उन्हान दी जेडी रचन है ओस अनू शिरी गुरु ग्रांट साहब देविच दर्ज मिल देगे इस तो बाद असी देख दियां के गुरु अमर्दास ची कोल गोईनवाल साहब जदो अकबर आया उन्हें पंगद दिविच बैठके लंगर चकिया अते ओस ने तूरा गुरु जीदा होकम मन्या ते बहुत ही परसंसा किती लंगर दी इस तो बाद असी देख दियां के ओ तक्रीद किती के मैं तो नो जमीन देना चौणा जगीर लगाना चौणा पर गुरु जी ने जोदो मना कार दिता ता इन्ना दी जड़ी बिबी पानि सी ओस नूं इनना नी जगीर जड़ी सी ओदे ना लगवा दे ती जड़ी के अमरत सर्दी जड़ी तर्तिया है ओ थे अमरसर बनाया गया ते उत्रादकारी पाई जेठा जीनों स्वंपया गया ते जड़े ए पाई जेठा जी सी ए नदे जवाई सी अते एस तो भाद जड़ी गुरगदिया है जद्धी हो जान दिया क्योंके एक वारी जदों माता जड़े इनना दी पतनी सी बिबीपानी ओ दे जो मंग दिंगे ता उसने कहा सी गुरे आई मीरे कारदे विच रहे अते ए उत्रादकारी इनना नुबनाता गया गुरु रामदास जी पंदरा सो चाहत्तर तो लेके पंदरा सो क्या सी इस्वी तक उहो गुरगद्दी दे उत्ते रहे अते एह सिखा दे चौत्थे फिसान अते इनना दि मातादना अनूप देवी सी जिजेसनू के दया कऊर वी केहा जान्दा सी बचपन दे विच इननना जिठा सी जिठा ओसनू केहा जान्दाए जरा कारदेविच वट्ड़ा पुत्तर हवे अते सब तो पहला फ्रादा हूं दै और बहुत मेंति सिय सदाचारी सी इश्वर देविच पूर्ण विश्वास रखते सी गुरुकार्दी सेवा देविच रहनतो बाद इंना ने अपना जड़ा गुजारा किता तुस देखोंगे बच्चों इना दे बच्पन देविच माता पिता मर गे सी अते इनना नू किसे वी चाचे ताइन ना मूँ लाया अते उत्थों कार्णू जिन्दा लाके ना जिदी जेडी नानी सी अपने नाल लियाई अते कोने उबले होई जडे छोले सी कुंग्णिया जिनू कैंदे नहीं ओ वेच के ओ त्यार करके दंदी वेच दे अते ओ दे नाल ही जेडा करदा गुजारा चल्दा सी अते हो बासर के पिंद दे विचे नानू ले आई सी जित्थे के गुरु अमर्दास चीदे नाल इनना दा मिलाप होया अते इहे